जय माता दी, SARASWATI MATHS में आपका स्वागत है। तो मैं आपके साथ फिर से जुड़ गया हूँ, आर्मी जीडी के 15 सवाल लेके आया हूँ मैथमेटिक्स के। तो चलो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन किसका आ गया है? तो पहला क्वेश्चन आपको सामने लग रहा है कि नंबर सिस्टम का ये सवाल है और यहाँ पर जो बात हो रही है वो यूनिट डिजिट की बात हो रही है, मतलब अकाई अका, अ, अ, मतलब इकाई अंक की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है दोस्तों? इकाई अंक की बात हो रही है। आपको इकाई अंक निकालना मतलब यूनिट डिजिट निकालना। अब यूनिट डिजिट होती क्या है? जैसे मैंने लिखा सेवन एट नाइन, तो ये जो लास्ट वाली जो टर्म होती है इसे बोलते हैं यूनिट डिजिट। आपको यूनिट डिजिट पूछ रहा है कि अगर 81 मल्टीप्लाई हो जाए 82 से और 82 मल्टीप्लाई हो जाए 83 से, ऐसे करते 84 फिर 85 अप टू सॉन्ग 99 तक मल्टीप्लाई हो तो आपकी जो यूनिट डिजिट है वो क्या आनी है। तो ये तो बड़ा ही आसान सवाल है। आपको पता है 81 से शुरू हुआ है और 99 तक मल्टीपल गया है तो बीच में 90 भी तो आएगा। जब 90 आएगा तो लास्ट में क्या आएगा? देखो जीरो आएगा कि नहीं आएगा? और जीरो नेचुरल है कि इनका मल्टीपल जो भी आया लास्ट में जीरो जीरो जरूर आएगी। तो नेचुरल यूनिट डिजिट हमारी क्या बनेगी? इकाई अंक क्या बनेगा हमारा? जीरो बनेगा। तो इसका जो सही आंसर आया वो आया option A is the right answer. Clear हुआ कि नहीं हुआ? अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल करते हैं। देखो नेक्स्ट सवाल जो आ गया है आपके पास वो आ गया है एलसीएम का। किसका सवाल आ गया दोस्तों? एलसीएम का। एलसीएम मतलब क्या? लघुत्तम का सवाल आ गया है। और ये किस में आ गया दोस्तों? पॉइंट में आया है। और जब भी ऐसे पॉइंट में आए ना दोस्तों तो आपको करना क्या है, पहले तो पॉइंट हटता है तो क्या होता है, देखो पॉइंट हटेगा तो कितना हो जाएगा, पच्चीस बटा कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, बारह बटा कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा, और बीस बटा कितना हो जाएगा, बीस तो नीचे कुछ भी नहीं है तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, सेवेंटी अपॉन कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? और जब भी ऐसे पॉइंट वाला आए ना तो आपको बस ये दस को सभी का ना बराबर करना है, मतलब सभी का नीचे वाला बेस ना सभी को बराबर करना है। तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो क्या लिखना पड़ेगा, दस, तो ऊपर भी एक जीरो लगानी पड़ेगी, तो दो सौ बटा दस लिखूँ तो वो कितना होगा, बीस ही होगा ना। तो सभी का ना बेस सेम करना है। अगर बेस सेम हो जाएगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल जैसे फाइव अपॉन टेन आता है और आता है टू अपॉन हंड्रेड आता है और एक टू अपॉन थाउजेंड आता है, तो आपको बेस सेम करना है। देखो मैक्सिमम कितनी जीरो, तीन जीरो, तो यहाँ तीन जीरो बनानी तो ऐसे कर लेना आपने, यहाँ पर तीन जीरो बनानी तो दो जीरो लगाओ तो ऊपर भी दो जीरो, तो ऐसे आपको नीचे वाला बेस हमेशा क्या करना, सेम करना जब भी पॉइंट वाला आए। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? बस फिर क्वेश्चन क्या हो जाता है, ईजिली सॉल्व हो जाएगा आपका। अब एलसीएम पूछा है तो नीचे वाले का क्या लेना आपने, एचसीएफ लेना है, और एलसीएम पूछा है तो ऊपर वाले का क्या लेना, हमेशा एलसीएम लेना बस। अब नीचे वाले का एलसीएम सभी के टर्म में क्या सेम आ जाएंगे, तो सेम आ जाएगी तो एचसीएफ कितना आ जाएगा, टेन। या नीचे अगर आपको पता ही है कि जब एचसीएफ पूछता है तो ऊपर वाले का क्या लेते हैं एचसीएफ, नीचे वाले का क्या लेते हैं एलसीएम, मतलब महत्व और लघुत्तम लेते हैं। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? और जब एलसीएम पूछे तो ऊपर वाले का एलसीएम लेते हैं तो नीचे वाले का एचसीएफ लेते हैं। तो नीचे वाला अगर बेस सेम हो जाए ना, अगर एलसीएम हो एचसीएफ हो, वो हमेशा सेम ही आ जाता। तो ऐसे तो अब अब ऊपर वाले का क्या लेना आपने, हमेशा क्या ले लेना ले लेना है आपने एलसीएम लेना। तो पंद्रह बारह दो सौ और कितना आ गया, पचहत्तर आ गया। तो चलो आइए सॉल्व करते हैं। तो इजी है, देखो काटो देखो पच्चीस के पहाड़े में कट रहा सीधा, पच्चीस कम पच्चीस, बारह तो नहीं कट रहा, पच्चीस अट्ठे कितने होते हैं? दो सौ होते हैं, पच्चीस तीन कितने होते हैं? पचहत्तर। देखो पच्चीस के पहाड़े से कट रहे थे, जो कट रहे थे मैंने काट दिया। अब थ्री के जा रहे हैं, थ्री से जा रहा है तो कितना आएगा? फोर, ये एट ऐसे आ जाएगा, थ्री वन जा थ्री, और ये फोर से चला जाएगा, मुझे ऐसा लग रहा है फोर वन जाए और टू आ जाएगा, एक टू भी आ जाएगा। तो बस इनको मल्टीपल कर लो, तो ट्वेंटी फाइव देखो ट्वेल्व ट्वेंटी फोर, तो कितना आया दोस्तों? ट्वेंटी फोर मल्टीप्लाई बाय कितना आ गया? ट्वेंटी फाइव आ गया। और पच्चीस चौके कितने तो सौ होते, दस कितना आ गया दोस्तों? साठ आ गया, अपॉन कितना आ गया? दस आ गया। जीरो से जीरो काटी तो आपका जो एलसीएम आया वो कितना आया दोस्तों? सिक्सटी आ गया। Option A is the right answer. Clear हो गया कि नहीं हो गया? अब कभी भी पॉइंट वाला आए, नीचे वाला बेस सेम कीजिए और एलसीएम लीजिए, एलसीएफ पूछा तो एचसीएफ लीजिए और बड़ी आसानी से आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। या तो इनको काट लीजिए, फिर इनका एलसीएम लीजिए, नीचे वाले का एचसीएफ ले, ले लीजिए, तो भी आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल करते हैं, आपने जैसे भी सीखा होगा वैसे करना, ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन किसका आ गया? अगला क्वेश्चन आ गया सिंप्लीफिकेशन का। अब सिंप्लीफिकेशन का सवाल आए तो आप सभी को पता ही है क्या अप्लाई करना है, इसको क्या अप्लाई करना है, हमेशा बोर्ड मास अप्लाई करना है। अब देखो ब्रैकेट तो है नहीं, मतलब ब्रैकेट के अंडर रूट है, तो ये किसका अंडर रूट है बताओ? ये हमेशा आ जाता है ट्वेंटी सेवन का अंडर रूट। तो twenty seven divide by forty five multiply by कितना आ गया? पाँच सौ चालीस is equal to कितना आ गया? एक्स स्क्वायर आ गया। अब आपको पता है कि ऑफ तो है नहीं, डी मतलब क्या होता है डिवाइड, तो डिवाइड है तो ये डिवाइड हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा, तो राइट वाला कहाँ चला जाएगा नीचे, तो 45 कहाँ चला गया नीचे, और मल्टीप्लाई बाय कितना आ गया 540। अब देखो नाइन से कट रहा सीधा, नाइन से काटा थ्री, नाइन से काटा कितना आ गया फाइव, और फाइव से सीधा कट रहा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फोर आ गया, तो अगले वाले नेक्स्ट टर्म लेनी पड़ेगी, तो फाइव एट जा फोर्टी, और थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना आ गया तीन सौ चौबीस is equal to x square आ गया। और ये किसका स्क्वायर है बताओ, ये किसका स्क्वायर है? तो आपको ना चालीस तक के स्क्वायर याद होने चाहिए, अगर पेपर देने जा रहे हैं ना तो मैक्सिमम वहीं से अगर सिंप्लीफिकेशन का सवाल आएगा तो वहीं से क्वेश्चन बन जाते हैं आराम से, नहीं तो आपको स्क्वायर रूट निकालना, स्क्वायर रूट वो सब कुछ पता होना चाहिए, ठीक है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो इसका जो सही आंसर आया वो आया option A is the right answer. Clear हुआ कि नहीं हुआ बोलो, समझ आया कि नहीं आया? ठीक है, तो अभी करें नेक्स्ट सवाल करें, तो चलो आइए नेक्स्ट सवाल करते हैं। आप वीडियो को पॉज कीजिए और उसके बाद सॉल्व करिए और आंसर देख लीजिए, मैच कीजिए, ठीक है। अभी देखो तो अगला क्वेश्चन किसका आ गया? अगला क्वेश्चन आ गया लगभग एवरेज का सवाल आ गया। और मुझे पता कि एवरेज का सवाल आए तो मुझे क्या याद रखना है, मुझे तो याद रखना है कि टोटल नंबर कभी भी एवरेज के साथ मल्टीप्लाई होते हैं तो हमेशा क्या निकल के आता सम। मतलब क्या कि कुल संख्या, जो भी संख्या होती है वो गुणा हो जाए, किसके साथ गुणा हो जाए, औसत के साथ गुणा हो जाए तो हमेशा जमा निकल के आता। अब जैसे जैसे क्वेश्चन बोलता जाएगा वैसे वैसे मैं करता जाऊंगा। क्वेश्चन क्या बोला है कि Mohan bought five pants at twenty five each, मतलब क्या उसने पांच पैंट खरीदी।
और एक पैंट कितने की पड़ी, पच्चीस की पड़ी। तो पाँच पैंट कितने की पड़ेंगी, तो उसको एक सौ पच्चीस की पड़ेंगी कि नहीं पड़ेंगी, मतलब उसकी जेब से कितना पैसा खर्च हो गया, एक सौ पच्चीस। फिर बोला उसने टेन शर्ट ली और फिफ्टी रुपये पर ईच ली, उसने टेन शर्ट ली, देखो टेन शर्ट लिख दो, टेन शर्ट ली तो नंबर्स कितने आएंगे दस, तो एक पैंट पचास की पड़ी तो टोटल कितने की पड़ जाएंगी उसको, पाँच सौ की। क्लियर हो गया। उसने पंद्रह टाई ली, एक कितने की पड़ी, पंद्रह टाई ली और एक कितने की पड़ी, पैंतीस रुपए की पड़ी, तो पैंतीस कर दिया और ये कितना आ गया, साढ़े तीन सौ आ गया। तो मतलब मोहन ने पच्चीस रुपये में प्रत्येक दर से पाँच पैंट खरीदी, ठीक है, पचास रुपये में प्रत्येक दस कमीजें खरीदी, बिल्कुल सही है, पैंतीस रुपये में प्रत्येक की दर से पंद्रह टाई खरीदी, बिल्कुल सही है। तो वस्तुओं का औसत मूल्य क्या पूछ रहा है कि टोटल पूछ रहा है कि पूरे वस्तुओं का एवरेज कितने के पड़े, एक वस्तु कितने की पड़ी। तो नेचुरल आपको क्या पूछ रहा है, टोटल का पूछ रहा है, तो बस टोटल कर लो। कितने आइटम है देखो, दस, बीस, पच्चीस, पच्चीस आइटमों की क्या पूछ रहा है, इकट्ठी औसत पूछ रहा है, जितना भी पैसा खर्च हो गया, मतलब औसत मतलब सेंटर वाली वैल्यू, तो सभी क्या हो जाएंगे, ये प्लस हो जाएंगे। तो पाँच सौ, साढ़े आठ सौ, साढ़े आठ सौ, नौ सौ पचास, तो लगभग आ गया नौ सौ पचहत्तर आ गया दोस्तों। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। तो बस इसकी औसत पूछ रहा है तो नौ सौ पचहत्तर बटा कितना हो जाएगा, पच्चीस, बस पच्चीस से काट दो, पच्चीस तीन कितने होते हैं, one seventy five, one seventy five में पंद्रह डाले तो वन नाइन्टी, पंद्रह में सात डाले तो कितने होते हैं, पंद्रह में सात, पंद्रह में सात डाले तो कितने होते हैं, बाईस होते हैं, तो लगभग थर्टी नाइन आ रहा है। या मैंने कुछ गड़बड़ी तो नहीं कर दी, एक बार चेक कर लूँ मैं। पैंतीस रुपये में पंद्रह टाई खरीदी, हाँ यहाँ पंद्रह आना था दोस्तों, यहाँ पर कितना आना था, पंद्रह आना था, मैंने थोड़ी सी गड़बड़ी कर दी, तो इसको मल्टीपल कर लेते हैं। तो पंद्रह पंजे कितने होते हैं, पचहत्तर, सात, पंद्रह तीन कितने होते हैं, पैंतालीस, पैंतालीस में सात डाले कितने होते हैं, फिफ्टी टू होते हैं। तो अब इनको प्लस करते हैं तो हज़ार हो गया, हज़ार हो गया और सौ डाला तो ग्यारह सौ, तो लगभग बन गया ग्यारह सौ पचास बना। कितना बना, ग्यारह सौ पचास बना, ठीक है। अब इसकी औसत निकालते हैं। मैंने यहाँ अच्छे से रीड नहीं किया था तो थोड़ी सी गड़बड़ी हो गई, ठीक है। पंद्रह थी, ठीक है, मैंने दस ही ले ली थी। और अब देखते हैं अब कितना आ गया, ग्यारह सौ पचास आ गया और पच्चीस कहाँ चले गए नीचे। तो चलो आप इसका एलसीएम ले, बिल्कुल लेते हैं भाई। पच्चीस चौके कितने होते हैं, सौ होता है, बचा पंद्रह, तो ये आया फोर्टी सिक्स आया, पर ऑप्शन में अभी भी फोर्टी सिक्स नहीं है क्या, मैं फिर से गड़बड़ी कर रहा हूँ, एक बार चेक कर लेता हूँ। दस शर्ट पचास की खरीदी, पाँच सौ की आनी है, पाँच शर्ट पच्चीस की खरीदी, एक सौ पच्चीस की आएगी, पंद्रह टाई पैंतीस रुपये ईच के, पंद्रह पंजे कितने होते हैं पचहत्तर, पाँच सात आ गया, पंद्रह तीन कितने होते हैं पैंतालीस, पैंतालीस में डालें फिफ्टी टू होते हैं, इनको प्लस किया पाँच सौ, पाँच सौ कितना होता है हज़ार होता है, एक सौ पच्चीस एक सौ पच्चीस तो एक हज़ार पचास और एक हज़ार ग्यारह सौ पचास ही आ रहा है, ठीक है। तो ग्यारह सौ पचास का एवरेज पूछ रहा, आर्टिकल पूछ रहा है, तो हाँ अभी देखो ये आइटम यहाँ पर कितनी है, देखो पंद्रह दस पच्चीस, ये तीस हो गई दोस्तों, तीस से डिवाइड होना है एक्चुअली, तीस से डिवाइड, तो जीरो से जीरो काटा, थ्री से काटा, थ्री थ्री जा कितना होता है नाइन होते हैं, टू आ गया, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, वन बचा पॉइंट लग गया तो जीरो, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री थ्री जा नाइन, तो इनका जो औसत आना था वो आना था thirty eight point three three आना था। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो देखो यहाँ पर हमने क्या गड़बड़ी कर दी, एक बार फिर से क्लियर कर लेते हैं, यहाँ पर मैं मिटा देता हूँ। देखो डरना नहीं कभी भी आप ना क्वेश्चनों से डरे यार, गलती हमसे भी हो जाती है ना, ऐसी कोई टेंशन नहीं है। कभी कभी हम गलत रीड कर जाते हैं, पेपर में तो प्रेशर भी बड़ा होता है होगा, है ना, पेपर में प्रेशर भी बड़ा होता है, पर आराम से करना क्वेश्चन। अगर आपको अगर आपको बेसिक क्लियर है ना तो बड़ी आसानी से क्वेश्चन क्रैक कर सकते हैं, तो ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना है। पर एवरेज का सवाल आए जैसे जैसे बोलता जाए वैसे वैसे करते करते जाओ। देखो पंद्रह है, पंद्रह को पैंतीस से किया तो कितना आ गया, पाँच सौ पच्चीस आ गया। अब हमसे पूछ रहे सारी आइटमें, तो इनको प्लस करो कितना होता है, तीस होता है। सारी आइटमों का औसत पूछ रहा है कि टोटल से एक वस्तु कितने की पड़ेगी, मतलब उसका कहने का मतलब है। तो इनको प्लस किया तो ग्यारह सौ पचास आ गया। तो हमसे क्या पूछ रहा है, औसत पूछ रहा है, is equal to one one five zero upon thirty, zero से जीरो काटा, थ्री से काटा तो thirty eight point three three आ गया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो कभी भी क्वेश्चन जैसे अभी मेरे मेरे से गलती होगी, मैंने अच्छे से नहीं पढ़ा, तो हमेशा अच्छे से पढ़ा करो क्वेश्चन, ठीक है। देखो अगला सवाल आ गया, परसेंटेज का आ गया। देखो अगला क्वेश्चन तो खा ही जाओगे आप, मुझे लग रहा है। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the sum of the fifteen percent of a positive number, किसी नंबर का मुझे पंद्रह परसेंट निकालना है, and twenty percent of the same number, उसी का सेम नंबर निकालना, इज वन ट्वेंटी फाइव. क्या सम, उनको सम करो तो वन ट्वेंटी फाइव बनता है। देखो क्वेश्चन हिंदी में भी पढ़ते हैं, एक संख्या के पंद्रह परसेंट और उसी संख्या के बीस परसेंट का जो योग है वो कितना, एक सौ छब्बीस है। तो मेरे मुताबिक वो संख्या पता लग जाएगी कि नहीं लग जाएगी? बिल्कुल लग जाएगी सर बोलना। अच्छा फिर हमसे क्या पूछा, what is the one third of that number, मतलब उस नंबर का एक बटा तीन कितना है। तो चलो आइए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो जब भी मैंने बोला परसेंटेज आए तो आपके दिमाग में वो नंबर कितना आ जाना चाहिए, सौ आ जाना चाहिए। तो उस नंबर का आपने पंद्रह परसेंट लिया तो कितना आ गया, पंद्रह आ गया, एग्री करते हो। और उसी नंबर का आपने बीस परसेंट लिया तो कितना आ गया, बीस आ गया। एग्जाम्पल बोल रहा है इनका सम, तो आपने भी क्या कर दिया, इनका सम कर दिया, तो इनका सम कितना आ गया, पैंतीस आ गया। और पैंतीस का डाटा क्या दे दिया, बोलो एक सौ छब्बीस दे दिया कि नहीं दे दिया, बस एक का डाटा निकाल लो, तो आपका तो पैंतीस है, तो जिसका डाटा दिया उसे कहाँ लिखे नीचे। और आपसे वो संख्या पूछ रहा है तो पहले संख्या निकाल लेते, क्योंकि एक बटा तीन है ना तो कटेगा नहीं, तो आप वो संख्या निकाल लीजिए। तो वो संख्या निकाल ली, कितना आ गया, सौ आ गया। नहीं तो सौ बटा तीन से मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि एक तिहाई तो निकालना, पर आप वो संख्या निकाल लो पहले, तो मल्टीप्लाई बाय सौ कर दिया। अब देखो पाँच से काटा कितना आ गया सात, पाँच से काटा कितना आ गया बीस, और सात से काटा कितना है सात एक कम कितने होते हैं सात, बचे पाँच और आठ, तो अठारह से किया तो आपके मुताबिक वो संख्या कितनी आ गई तीन सौ साठ आ गई। अब हमसे वो संख्या नहीं पूछ रहा, उसका एक तिहाई पूछ रहा, मतलब एक बटा तीन, तो एक बटा तीन कितना होगा बोलो, एक बटा तीन होगा एक सौ बीस होगा, मतलब option C is the right answer. Clear हो गया कि नहीं हो गया। तो कभी भी परसेंटेज में आए तो आपको हमेशा किसमें सोचना, हमेशा परसेंटेज में सोचना है, और आपने देखना कि किसका डाटा दिया हुआ है। बस सम बोला हुआ तो मतलब पैंतीस का डाटा दिया हुआ था और सौ का डाटा पूछ रहा था, मतलब नेचुरल सौ का डाटा नहीं पूछ रहा था आपसे, वो संख्या निकाल ली फिर उसका एक बटा तीन निकाल ली, नहीं तो आपको मल्टीप्लाई कर देते हो सौ बटा तीन, तो भी आंसर कितना आता है एक सौ बीस आता। अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल करते हैं। नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है, देखो प्रॉफिट एंड लॉस का क्वेश्चन है, तो ये तो बड़ा इजी क्वेश्चन है, ये भी परसेंटेज में तो परसेंटेज में सोच लेंगे हम। देखो a person sold a watch at profit ten percent, कोई मतलब दस परसेंट प्रॉफिट में बेचता है तो मतलब उसने खरीदा होगा कॉस्ट प्राइस, मतलब क्रय मूल्य कितना होगा उसका सौ, परसेंटेज आगे तो सोचना है, तो उसका जो सेलिंग प्राइस होगा, बिक्रय मूल्य होगा वो कितना होगा एक सौ दस, अगर एक सौ दस परसेंट प्रॉफिट में बेचा है। अच्छा, if he sold it for rupees two thousand more, मतलब यहाँ से बोला अगर वो दो हज़ार अधिक बेचता तो ये न्यूमेरिकल वैल्यू आ गई, इसके साथ तो टच करना नहीं है ना, क्लियर हो गया। तो उसे बोले गेन होता ट्वेंटी परसेंट का। अब प्रॉफिट किससे होता हमेशा कॉस्ट प्राइस से, तो ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट होता तो उसका नया सेलिंग प्राइस कितना बनता बोलो, उसका नया सेलिंग प्राइस बनता, बिक्री मूल्य बनता एक सौ बीस। हमसे क्या पूछ रहा है, फाइंड द कॉस्ट प्राइस, उसका कॉस्ट प्राइस। तो देखो पहले एक सौ दस का माल बिक रहा था, अब एक सौ बीस का बिक रहा है, तो आप कितना ज़्यादा बेच रहे हो भाई, दस बेच रहे हो, ज़्यादा कि नहीं बेच रहे हो, तो दस का डाटा दे दिया बस। वो देखो दस का डाटा क्या दे दिया बोलो, दो हज़ार दे दिया है, तो एक का डाटा कितना आ जाएगा, तो एक का डाटा आ जाएगा दो हज़ार बटा कितना आ जाएगा दस, और हमसे कॉस्ट प्राइस पूछ रहा, सौ का डाटा पूछ रहा, तो मल्टीप्लाई पे सौ कर दो। ये तो बड़ा ही सिंपल था क्वेश्चन, तो आंसर कितना आ गया ट्वेंटी थाउजेंड आ गया। बिना बिना पेन उठाए भी आप ये क्वेश्चन कर सकते थे अगर आपको लॉजिक पता है कि प्रॉफिट लाभ मतलब प्रॉफिट एंड लॉस किससे होता है, हमेशा प्रॉफिट एंड लॉस मतलब लाभ और हानि हमेशा किससे होता है, कॉस्ट प्राइस से होता है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया, लाभ और हानि किससे होता है, हमेशा कॉस्ट प्राइस से होता है, क्रय मूल्य से होता है। अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल करते हैं। देखो अब जो सेवन्थ से लेकर जितने भी आगे क्वेश्चन है ना, सेवन्थ से लेकर जितने भी आगे क्वेश्चन है ना, ये स्टूडेंट्स ने मुझे भेजे हैं सारे क्वेश्चन। स्टूडेंट्स ने कहाँ से भेजे मुझे, इंस्टाग्राम में उन्होंने मुझे डीएम किया है, मतलब उन्होंने मुझे ये फ़ोटो भेजे हैं इन क्वेश्चनों की कि भाई ये क्वेश्चन वीडियो में करवाइए, ठीक है। तो अगर आप भी अपने कोई क्वेश्चन में डाउट है, अगर मुझे भेजना चाहते हो कि हाँ मैं वीडियो में लेके आऊँ, तो आप मुझे डीएम कर सकते हो, और इंस्टाग्राम का जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ठीक है। अब देखो पहला क्वेश्चन इस बंदे ने ये पूछा हुआ तो उसको ध्यान से पढ़ते हैं कि इसको डाउट कहाँ आया, तो उसका डाउट पकड़ते हैं। देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि a sum becomes six fold at five percent per annual. तो यहाँ पर कोई भी कंपाउंड इंटरेस्ट की बात नहीं कर रहा, तो मतलब वो किसकी बात कर रहा है, सिंपल इंटरेस्ट की बात कर रहा है। कुछ भी जिक्र ना किए हो तो हमेशा किसका जिक्र होता है, हमेशा सिंपल इंटरेस्ट का जिक्र होता है, ऐसे समझना। तो ऐसे समझते हैं। देखो पी मतलब क्या होता है, प्रिंसिपल मतलब मूलधन।
अच्छा, आर मतलब क्या होता है बोलो, दर होती है, एक टाइम होता मतलब क्या होता है, समय होता है, और एक होता है सिंपल इंटरेस्ट मतलब साधारण ब्याज आ गया आपका, और एक आ गया अमाउंट आ गया, मिश्र धन आ गया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो यही चीज़ें होती है। तो अब इस क्वेश्चन को करते हैं। अभी देखो इस क्वेश्चन को करते हैं, आराम से करते हैं। देखो बोले कोई मेरा पैसा, मेरी एक राशि है पाँच परसेंट प्रति वर्ष में, मतलब एक साल में की दर से छः गुना हो जाती है। तो मतलब जब भी गुना गुना हो जाए ना तो मतलब प्रिंसिपल को हमेशा वन मान लीजिए, और गुना हो जाती है, जो भी हो जाती बोलेगा तो हमेशा मिश्र धन दिया होता है। मतलब मेरा एक रुपया छः रुपये बन जाता है, कित, किस रेट में बोलो, पाँच परसेंट की रेट से बन जाता है। और कितने सालों में बोला, एक सालों में, है ना। कुछ भी अगर, अगर टाइम नहीं दिया, पर इन्होंने बोला कि रेट दिए, टाइम नहीं दिया, तो मत लिखो टाइम, अभी पाँच परसेंट ही लिखते हैं। अभी क्या लिखते हैं हम, पाँच परसेंट ही लिखते हैं, ठीक है। अब, अब नेचुरल एक रुपया छः रुपया हो जाती है तो मतलब मेरा जो साधारण ब्याज बनता होगा वो कितना बनता होगा बोलो, पाँच बनता होगा कि नहीं बनता होगा। अब देखो, अब अगर हमसे यहाँ से टाइम पूछेगा तो नेचुरल मैं फार्मूला ऐसे ये वाला फार्मूला लगा दूँगा तो टाइम आ जाएगा, पर मेरे से टाइम नहीं पूछ रहा है, यहाँ पर मेरे से टाइम नहीं पूछ रहा है। तो चलो भाई आगे चलते हैं। आगे क्या बोल रहा है, बोले एट what rate, मतलब रेट की बात कर रहा है, आपसे रेट ही पूछ रहा है। बोले वही पैसा the sum becomes बारह गुना करना है मुझे, तो मतलब यहाँ पर टाइम क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया, टाइम का जिक्र नहीं किया तो दोनों का टाइम क्या रखना है, सेम रखना, मतलब देखा जाए तो दोनों का टाइम क्या रखना आपको, सेम रखना है, पर वही पैसा मुझे बारह गुना करना है तो मुझे अपनी रेट कितनी करनी पड़ेगी। तो बड़ा ही सिंपल सवाल था, जिसने भी हमसे ये क्वेश्चन पूछा है तो बस उसको लॉजिक समझना है कि साधारण ब्याज होता क्या है। भाई साधारण ब्याज बे ब्याज होता है जो हर साल सेम रहता है। क्यों सेम रहता है? क्योंकि हर साल वो मूलधन के ऊपर लगता है तो हर साल सेम रहता है। रेट क्या होता है, साल का ब्याज होता है। देखो आपका वही पैसा बोले एक रुपया मुझे कितना करना है, बारह गुना करना है, तो आपका ब्याज कितना हो जाएगा, बारह गुना हो जाता तो अमाउंट ग्यारह हो गया, तो आपका यहाँ ब्याज कितना बना, देखो ग्यारह रुपये ब्याज बना कि नहीं बना। तो आपसे देखो, आपसे पूछ रहा है कि रेट कितनी होगी, तो खुद ही लॉजिक लगा लो कि पाँच परसेंट लगाकर मुझे एक रुपये पर पाँच परसेंट लगाकर मुझे कितना ब्याज मिल रहा है, पाँच रुपये ब्याज मिल रहा है। तो मैं यहाँ रेट कितनी रखूँ, टाइम क्या हो गया यहाँ पर कांस्टेंट हो गया दोनों का, तो यहाँ पर रेट मैं कितनी रखूँ एक रुपये पर, और टाइम सेम ही रहे कि मुझे ग्यारह रुपये ब्याज मिल जाए, तो नेचुरल ग्यारह परसेंट ही तो रखूँगा मैं, ठीक है। तो क्योंकि एक रुपये पर पाँच परसेंट लग रहा है तो पाँच रुपये ब्याज मिल रहा है, तो एक रुपये में कितनी परसेंट रखूँ कि मुझे ग्यारह रुपये ब्याज मिले, और टाइम क्या हो गया कांस्टेंट, तो ग्यारह परसेंट रखूँगा ना। देखो बड़ा साल साल मतलब वही है ना, मतलब बेसिक क्लियर हो क्यों नहीं है बंदा जवाब दे सकता भाई, आराम से दे सकता है। तो इसका जो आंसर आया वो ग्यारह परसेंट आया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल करते हैं। देखो बहुत ही प्यारे क्वेश्चन पूछे हैं, ऐसा नहीं है कि अब देखो ये वाला क्वेश्चन पूछा है तो ये वाले क्वेश्चन उसने मेरे आईडी से इसने तो पूछा होगा कि यहाँ पर चक्रवृद्धि ब्याज दे दिया, आपको क्या दे दिया, चक्रवृद्धि ब्याज दिया हुआ है, और आपसे योग पूछ रहा है, मतलब प्रिंसिपल पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है आपसे, प्रिंसिपल पूछ रहा है। उसको कंफ्यूजन हुई होगी मे बी, उसको ऐसे वो, वो वाला मेथड उसके दिमाग में होगा ना, वो वाला।
कि प्रिंसिपल रखा और 115/100 ऐसे है ना, समथिंग ऐसे उसने सीखा होगा, तो इसको कन्फ्यूज़न आ रही होगी यहाँ पर सिंपल इंटरेस्ट से क्या गेम हो गया। तो चलो जिसने भी ये मुझसे पूछा है तो वो ध्यान से देखना। अभी देखो इस क्वेश्चन को देखना, इस क्वेश्चन को हम कैसे करते हैं। देखो तो जब भी आपको रेट और टाइम दिया हो ना, कंपाउंड इंटरेस्ट मतलब चक्रवृद्धि ब्याज पूछा हो ना, तो बस खुशियाँ बनाने स्टार्ट कर दो, क्योंकि इन दोनों से ना आप ना वो सिस्टम बना सकते हो कि कैसे क्वेश्चन क्रैक होगा। तो मतलब आपके पास कुछ पैसा होगा, उस पर पंद्रह परसेंट की रेट लगी तो उसमें कुछ पैसा बन गया, उस पर फिर से पंद्रह परसेंट की रेट लगी तो उसमें कुछ पैसा बन गया। क्लियर हो गया। तो मतलब देखा जाए तो सौ से कितना बना होगा एक सौ पंद्रह, ये वाला पैसा भी, और ये भी सौ से कितना बना होगा एक सौ पंद्रह। अब मुझे पता है इनकी रेशियो बना दो तो बीस से काटा कितना आ गया, पाँच से काटा कितना आ गया बीस, पाँच से काटा कितना आ गया तेईस। तो मतलब जब भी ऐसा क्वेश्चन आए रेट और टाइम दिए तो हमेशा ऐसे डायरेक्ट लिखना आपने, बीस से कितना तेईस और कितना आ गया, मल्टीप्लाई किया कर दिया कितना चार सौ, और मल्टीप्लाई न्यूमेरिकल वैल्यू की तरफ देखो ही मत, मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया। तो हमेशा तीस तक के ना स्क्वायर याद होने चाहिए आपको इसमें, और ट्वेंटी तक के क्यूब, तो आपका कंपाउंड इंटरेस्ट बड़ा ईजी लगेगा आपको। देखो इनको माइनस किया कितना आ गया वन ट्वेंटी। नहीं तो आप सर्च करना SARASWATI MATHS कंपाउंड इंटरेस्ट और ये वाली वीडियो देख लेना पार्ट वन पार्ट टू, आपका क्लियर हो जाएगा आपको जो बेसिक लेवल के क्वेश्चन आएंगे। देखो ये आपके मुताबिक क्या आ गया, देखो प्रिंसिपल मूलधन आ गया, ये आपके मुताबिक क्या है, ये आपके मुताबिक अमाउंट आ गया, मिश्र धन आ गया, और ये आपके मुताबिक क्या आ गया, चक्रवृद्धि ब्याज आ गया। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। तो आपको देखो चक्रवृद्धि ब्याज की वैल्यू दी हुई है, तो मतलब क्या एक सौ उनतीस का डाटा दिया हुआ है और प्रिंसिपल मतलब चार सौ का डाटा पूछ रहा, तो बस हो गया क्वेश्चन करेक्ट। एक सौ उनतीस की वैल्यू क्या दे दी है, थ्री टू टू कितने दे दिए, फाइव दे दिया है, तो एक का डाटा कितना आ गया बोलो, थ्री टू टू कितना आ गया, फाइव अपॉन कितना आ गया वन ट्वेंटी नाइन, और चार सौ का डाटा पूछ रहा प्रिंसिपल, तो मल्टीप्लाई बाय कर दो चार सौ कर दो और इसको सॉल्व करो और आपका आंसर आ जाएगा। देखो एक सौ उनतीस से पक्का कटेगा ये। देखो इसको अगर मैं दो गुना करूं तो अठारह एक पाँच दो, तो मुझे लग रहा है ये पच्चीस से एक सौ उनतीस को अगर मैं पच्चीस से मल्टीप्लाई करूँ ना तो तीन हज़ार इतना ही बनेगा, पता नहीं मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि यहाँ पीछे पाँच है और लगभग दो गुना करूँ तो चौबीस बनता है, तो लगभग पाँच के पच्चीस नौ कितना होता है दो सौ पच्चीस, कितना आ गया बाईस, पच्चीस दूनी पचास, पचास तो कितना आ गया बहत्तर, सात पच्चीस कम पच्चीस तो कितना आ गया बत्तीस। देखो है ना, तो ये तो है आपकी प्रैक्टिस कैसी है, ये नहीं कि दो से लग पड़े काटने, पाँच से लग पड़े काटने, या तो एक सौ उनतीस से डिवाइड करना, थोड़ा स्मार्ट वर्क से करना होता है। पच्चीस अट्ठे कितने होते हैं बोलो, पच्चीस पच्चीस चौके कितने होते हैं सौ होते हैं, तो सौ होते तो दो जीरो और लगा दी, तो मतलब क्या एग्जामर के मुताबिक जो प्रिंसिपल था वो कितना था, option A is the right answer, ten thousand. Clear हुआ कि नहीं हुआ। तो हमेशा जब भी कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन आए, चक्रवृद्धि का सवाल आए, तो ऐसे ही करना। अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल करते हैं। देखो नेक्स्ट सवाल भी ये किसी ने पूछा हुआ हमसे, तो इसमें ज़्यादा नहीं है, ये भी इजी है। देखो हमें तीन सौ रुपया बांटना है, देखो तीन सौ रुपया बांटना है, किस में बांटना बोलो, क्वेश्चन पढ़ के पता लग जा रहा है, पी क्यू आर में ये पैसा बांटना बोला। देखो the sum of the तीन सौ rupees three hundred is divided among P and Q in such वे डैट, फिर आगे वो स्टोरी सुनाई हुई, स्टोरी को पकड़ना, मतलब तीन सौ रुपये एक राशि को पी क्यू आर के इस तरह बांटा जाता है कि बोले क्यू को पी से तीस रुपये अधिक मिलता है और आर को क्यू से साठ रुपये अधिक मिलता है। तो मतलब ऐसे लिख लेते हैं हम, सिचुएशन बना लेते हैं पी क्यू आर। तो बोले कि देखो आर को क्यू से साठ रुपये अधिक मिलता है, मतलब क्यू का जिक्र हो रहा है तो क्यू को एक्स ले लेते हैं, ऐसे समझ लेते हैं कि स्टोरी। तो आर को बोला साठ रुपये अधिक मिलता तो कितना मिलता होगा, एक्स प्लस साठ। और बोला क्यू को पी से तीस रुपये अधिक मिलता होगा, तो मतलब क्यू से अगर तीस रुपये कम कर दूं तो किसको मिलता होगा, पी को पैसा मिलता होगा कि नहीं मिलता होगा। तो पी को कितना पैसा मिलता होगा, एक्स माइनस थर्टी, और ये क्यू को कितना मिलता होगा एक्स, और इसको कितना था इतना। देखो मैंने क्यू की वैल्यू एक्स ली तो बोला आर को क्यू से साठ रुपया अधिक मिलता तो एक्स प्लस सिक्सटी लिख दिया। मतलब क्यू को पी से तीस रुपया अधिक मिलता, मतलब क्यू से अगर तीस कम कर दूं, मतलब एक्स से तीस कम कर दूं तो पी की वैल्यू आ जाएगी। बस हो गया क्वेश्चन। अब इनको क्या करना, आपस में प्लस कर देना, तो प्लस कर देते तो एक्स एक्स प्लस हो जाएंगे थ्री एक्स और माइनस के थर्टी और कितना हो जाएंगे प्लस के थर्टी is equal to कितना हो गया बोल दो थ्री हंड्रेड हो गया। तो ये सीधा सीधा क्वेश्चन है, इसमें क्या ही ट्रिक लगानी, क्या ही सोचना, आप इसको सीधा सीधा कर सकते हैं। तो कितना आ गया नब्बे आ गया। तो एक्स की वैल्यू नब्बे आ गई तो मतलब क्यू को नब्बे रुपये मिला होगा, और एक्स की वैल्यू नब्बे है तो नब्बे प्लस साठ कितना होता है डेढ़ सौ, तो आर को डेढ़ सौ रुपया मिला होगा। और नब्बे माइनस थर्टी कर दें तो इसको मिला होगा सिक्सटी रुपीज़ मिले होंगे। अब हमसे इसकी रेशियो पूछ रहा है तो जीरो से जीरो काटे, जीरो से जीरो काटे, अब थ्री से काटा कितना आ गया टू, थ्री से काटा कितना आ गया थ्री, और थ्री से काटा कितना आ गया फाइव आ गया। तो पी क्यू आर किस रेशियो में है दोस्तों, two ratio three ratio five है। क्या ऑप्शन में है? बिल्कुल है, option A is the right answer. उस बंदे को कन्फ्यूजन आई होगी ये सिचुएशन बनाने में, तो ये देखो पढ़कर ये सिचुएशन आप पर अच्छे से बना सकते हो। ठीक है, अभी लेते हैं नेक्स्ट सवाल लेते हैं। तो ये भी किसी स्टूडेंट ने मुझे भेजा है, ये क्वेश्चन भेजा हुआ है, तो चलो आज ये इस क्वेश्चन को करते हैं। अब देखो टाइम एंड डिस्टेंस का सवाल है, तो मुझे पता है कि टाइम एंड डिस्टेंस का सवाल आए तो मुझे याद रखना है कि टाइम कभी भी स्पीड के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता है, डिस्टेंस निकल के आता है। मतलब क्या कि समय कभी भी किसके साथ, चाल के साथ मिलेगा तो हमेशा क्या निकल के आती है, दूरी निकल के आती है। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ध्यान से पढ़ते हैं। बोले a truck cover a distance कितना करता है, पाँच सौ पचास मीटर कवर करता है एक मिनट में। मतलब एक ट्रक एक मिनट में पाँच सौ पचास मीटर की दूरी तय करता है। Whereas a bus cover a distance in thirty three kilometre in forty five minutes, जबकि एक बस पैंतालीस मिनट में तैंतीस किलोमीटर की दूरी तय करती है। तो रेशियो ऑफ their speed, मतलब उन दोनों की रेशियो निकालनी, किस किस की, ट्रक और ट्रक और बस की निकालनी। पहले ट्रक का निकाल लेते हैं। तो नेचुरल जब इनको रेशियो में रखना तो या तो मैं इन दोनों की स्पीड जो निकालूं मीटर पर सेकंड में निकाल लूँ, या तो दोनों की जो स्पीड निकाल लूँ किलोमीटर पर आवर में। मैं तो यहाँ देखता हूँ कि मीटर पर सेकंड में ही निकाल लेते। देखो यहाँ पर ट्रक का जो डिस्टेंस दिया 550 मीटर दिया तो मीटर दिया हुआ है, तो आपका जो टाइम है सेकंड में होना चाहिए। तो एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं दोस्तों, 60 सेकंड होते हैं। तो इसकी जो चाल है वो कितनी हो जाएगी बोलो, इसकी जो चाल हो जाएगी 550 बटा कितना 60, जीरो से जीरो काटी तो लगभग कितना है पचपन बटा छः मीटर पर सेकंड होगी। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। तो चलो अब ऐसे ही बस का निकाल लेते हैं। तो बस का भी किसमें निकालना पड़ेगा, मीटर पर सेकंड है। अब बोला तैंतीस किलोमीटर, तैंतीस किलोमीटर है तो तैंतीस किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं बोलो, हज़ार मीटर होते हैं, हज़ार से मल्टीप्लाई कर दिए तो कितना आ गया बोलो, तैंतीस सौ, मतलब तैंतीस हज़ार मीटर आ गया कि नहीं आ गया। मतलब अब मुझे पता है कि एक किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं। आप बोलोगे कि मीटर में चेंज क्यों कर, क्योंकि इन दोनों की रेशियो बनानी है तो सेम रखना पड़ेगा बस। तो एक किलोमीटर कितने होते हैं, हज़ार होते हैं, तो हज़ार से मीटर, मीटर में कन्वर्ट हो गया। चाल आ गई, यही चाल निकालनी बस की। और टाइम कितना दिया हो देखो पढ़ो, टाइम दियो पैंतालीस मिनट दिए हुए। तो मुझे पता है कि एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, साठ सेकंड, मतलब मल्टीप्लाई बाय सिक्सटी करते हैं। तो फोर्टी फाइव को मैं किससे मल्टीप्लाई कर दूँ, सिक्सटी से, तो ये भी सेकंड में कन्वर्ट हो गया। तो बस इसकी भी चाल निकाल लो, जो कटता है काट दो, जो नहीं कटता तो ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना है आपको पेपर में। पैंतालीस बटा कितना हो गया, साठ हो गया। तीन से काटा कितना आ गया, ग्यारह, ग्यारह, तीन से काटा कितना बीस, जीरो से जीरो कट गई, दो से ये कट रहा देखो कितना आ गया, पचास आ गया। पाँच से कट रहा कितना आ गया, नौ, पाँच से कट रहा कितना आ गया, दस, तो लगभग आ गया एक सौ दस बटा मीटर, एक सौ बटा दस बटा नौ मीटर पर सेकंड है ना। अब इनकी रेशियो पूछी तो निकाल लेते हैं। देखो ट्रक, ट्रक की स्पीड कितनी है बोलो, fifty five six metre per second. अच्छा आपकी जो बस है उसकी स्पीड कितनी है बोलो, एक सौ दस बटा नौ मीटर पर सेकंड। अब इनकी रेशियो बनानी है, देखो कट गया आराम से कट रहा, देखो ग्यारह से कटा कितना आ गया दस, ऊपर ऊपर वाले का काटते हैं, देखो ग्यारह से काटा कितना आ गया पाँच, पाँच से काटा कितना आ गया एक, पाँच से काटा कितना आ गया दो। अब ये सिक्स कहाँ चले जाएगा, मतलब अब देखो ये रेशियो नीचे वाले खत्म करने हैं ना, तो छः और नौ का एलसीएम ले लो, कितना आएगा दोस्तों बोलो अठारह, तो अठारह से मल्टीप्लाई कर दो, अठारह से मल्टीप्लाई कर दो बस। छः से काटा कितना आ गया तीन, तो ट्रक की रेशियो आ गई थ्री, नीचे वाला खत्म थ्री काटा टू, और टू टू जो कितना होता है फोर होते हैं, तो इनकी जो स्पीड की जो रेशियो बनेगी वो बनेगी थ्री रेशियो फोर बनेगी। मतलब क्या, option C is the right answer. Clear हुआ कि नहीं हुआ। तो मतलब यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना कि इस टाइम कभी भी स्पीड के साथ मिलता है हमेशा डिस्टेंस, और दोनों की जो स्पीड निकालनी थी या तो किलोमीटर पर आवर में निकाल लीजिए, या तो दोनों की स्पीड निकालनी थी मीटर पर सेकंड में निकाल लीजिए, तो बड़ी आसानी से इस क्वेश्चन को आप क्रैक कर सकते थे। अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल करते हैं। अब देखो नेक्स्ट सवाल क्या बोल रहा है कि एक बैलगाड़ी है वो दस घंटे में, देखो दस, अब टाइम एंड डिस्टेंस का सवाल है तो मुझे क्या याद रखना है, मुझे तो याद रखना है कि टाइम कभी भी किसके साथ, स्पीड के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता है बोलो, डिस्टेंस निकल के आता है। ठीक है, मतलब क्या कि समय कभी भी किसके साथ, चाल के साथ मिलेगा तो हमेशा क्या निकल के आती है, दूरी निकल के आती है। अब बोला दस घंटे में अस्सी किलोमीटर की दूरी तय करती है, मतलब दस घंटे में, तो देखा जाए तो यहाँ लिख देता हूँ दस घंटे में, तो चाल भी अगर पूछी होगी तो निकाल लेंगे कि कितनी, दस तो सामने दिख रहा है कि इसकी जो चाल होगी वो आठ किलोमीटर प्रति घंटा होगी। पर चलो आगे, आ, आगे कर देखते हैं आगे क्या बोल रहा है। आगे क्वेश्चन बोल रहा है कि if it cover half of the journey, मतलब हाफ ऑफ द जर्नी, तो लगभग जर्नी कितनी बोले, चालीस किलोमीटर की जर्नी बोला, चालीस किलोमीटर की जर्नी, तो वो कितना टाइम लेता है, थ्री अपॉन फाइव टाइम ले लेता है। तो टाइम कितना बोलो, दस घंटे, दस घंटे का थ्री बटा पाँच ले लेता, तो काटा तो लगभग उसने छः घंटे ले लिए चालीस किलोमीटर तय करने में। कितने घंटे ले लिए, छः घंटे ले लिए। तो हमसे इसकी भी चाल नहीं पूछी, हमसे क्या पूछ रहा है कि what be the should is speed to cover the remaining distance in the time left, मतलब तो शेष दूरी को मतलब शेष समय में तय करने में उसकी गति क्या होनी चाहिए। तो आप बताओ उसकी दूरी कितनी बची, बोली चालीस किलोमीटर बची कि नहीं। अब जो ये दूरी है उसे शेष टाइम में करनी है, तो टोटल टाइम कितना बोलो, दस घंटे हैं, तो कितना टाइम डन हो गया अभी तक, चालीस किलोमीटर, छः घंटे। अब उसको जो अगली जो चाल है, अगली जो दूरी है उसे चार घंटे में करनी पड़ेगी कि नहीं करनी पड़ेगी टाइम में। तो बोला इसकी जो चाल है वो कितनी होगी, तो बड़ा आसान सवाल था। तो चालीस बटा कितना हो गया, चार हो गया, काटा, तो उसकी जो स्पीड है वो कितनी पड़ी करनी पड़ेगी उसको, दस किलोमीटर प्रति घंटे करनी पड़ेगी। तो मतलब इसका जो आंसर आया option C is the right answer. Clear हुआ कि नहीं हुआ? तो बड़ा ही आसान सवाल था, हमने बड़ी आसानी से इसको भी कर लिया। अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल करते हैं। देखो नेक्स्ट सवाल भी देखो ये भी आसान है। अब मुझे पता टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन आया तो मुझे क्या रखना है कि टाइम कभी भी एफिशिएंसी के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता है, वर्क निकल के आता है। मतलब क्या कि समय कभी भी किसके साथ, क्षमता के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता है, कार्य निकल के आता है। आपको हमेशा जो भागना है एफिशिएंसी के पीछे भागना है, एफिशिएंसी पता लगे ही नहीं कि आपका आंसर आया कि नहीं। आप बोल रहे कि थ्री मैन या देखो या या four women can build a wall in forty three days, मतलब या तो तीन आदमी आए तो उस काम को फोर्टी थ्री डेज में कर देते हैं, या तो चार महिलाएँ तो आए तो उस काम को फोर्टी थ्री डेज में कर देते हैं। तो आप देखो एफिशिएंसी आ, आ सकती है कि नहीं आ सकती है। देखो तीन महिला या तो तीन पुरुष या तो चार महिलाएँ एक दीवार को फोर्टी थ्री डेज में करती है। तो मैं बोल सकता हूँ कि तीन आदमियों की जो पावर है वो चार वुमेन के बराबर है कि नहीं है? बिल्कुल है सर, तीन आदमी की जो पावर है चार औरतों के बराबर है। तो बस एक आदमी की निकाल ले, तो आदमी इधर रहेगा तो वुमेन कहाँ आ जाएगी, बोले नीचे, फोर इधर रहेगा तो थ्री कहाँ चलेगा नीचे। तो मतलब क्या आ गया, एम रेशियो कितना आ गया डब्ल्यू, और कितना आ गया फोर रेशियो कितना आ गया थ्री। एफिशिएंसी के पीछे भागना, तो एक आदमी की जो क्षमता है वो चार है और एक औरत की क्षमता कितनी है, तीन है। मतलब आदमी एफिशिएंसी होती क्या, जैसे कोई काम दस घंटों में हो रहा है एक घंटे का काम, कोई काम मिनटों में खत्म हो रहा है एक मिनट का काम, वो होती है क्षमता, एफिशिएंसी होती है। तो एक आदमी एक दिन में चार पेन बना देता है ऐसे समझ लो, और एक औरत एक दिन में कितने पेन बना पाती है, तीन पेन। अब देखो बस आप जैसे जैसे बोलता जाएगा वैसे करते जाएंगे। अब मुझे पता है या तो तीन आदमी लो, देखो तीन आदमी की क्षमता कितनी होगी बोलो, तो एक आदमी की क्षमता चार है तो तीन आदमी की क्षमता बारह होगी। अब देखो एक औरत की क्षमता तीन है तो चार औरतों की क्षमता भी क्या होगी, बारह होगी कि नहीं होगी। अच्छा बारह क्षमता के साथ काम होता है तो वो काम तरतालीस दिनों में हो जाता है। तो देखो टोटल कार्य कितना आ गया, बोलो फोर्टी थ्री अपॉन हंड्रेड आ गया, मतलब forty three multiply by twelve आ गया। हमसे क्या बोल रहा है कि फ-, यही वही काम, कौन सा काम forty three multiply by twelve है, वो कौन बोला सात आदमी प्लस पांच औरतें मिलकर, बोले मिलकर उस काम को कितने दिन में कर देंगी। तो बस या तो सात आदमी और पांच औरतों की म-, मतलब एंड लिखा हुआ यहाँ पर देखना, और लिखा हुआ, और मतलब मिलकर है, याद रखना, सेवन आदमी और पांच महिलाएं बिल्ड this wall कितने टाइम लगा देंगे। तो देखो एक आदमी की क्षमता कितनी, चार है, तो सात आदमी की क्षमता कितनी होगी, बोलो अट्ठाईस होगी कि नहीं होगी, सात आदमी की। एक औरत की क्षमता कितनी, तीन है, तो पांच औरतों की क्षमता कितनी होगी, पंद्रह होगी कि नहीं होगी। तो वो इनकी दोनों की क्षमता क्या हो जाएंगी, प्लस हो जाएंगी, प्लस होगी तो इन, तो इनकी सारी क्षमता कितनी हो जाएगी दोस्तों, फोर्टी थ्री हो जाएगी मिलकर। अगर फोर्टी थ्री क्षमता के साथ काम वही काम करें तो फोर्टी थ्री से फोर्टी का काम हो जाएगा, तो वो काम वो कितने दिन में ख़त्म कर देंगे, बारह दिन में कर देंगे। यहाँ पर ऑप्शन में ऑप्शन बी ले लीजिए, इसका जो सही आंसर आएगा वो आएगा ट्वेल्व डेज आएगा, क्योंकि मैं इसमें श्योर हूँ कि ये सही है तो फिर मुझे मुड़ के देखना ही नहीं है ना। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया, तो इसका जो आंसर आ गया बारह आ गया। क्लियर हो गया, इजी सवाल था, हमने बड़ी आसानी से इसको भी कर लिया। अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल करते हैं। देखो नेक्स्ट सवाल किसका आ गया, इक्विलेटर का आ गया। देखो ये याद ही कर लो इसका फार्मूला। इक्विलेटर ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसकी सारी साइडें क्या होती हैं, बराबर होती हैं, याद रखना। और इनके जो एंगल होते हैं वो भी कितने बनते हैं, बराबर होते हैं, सिक्सटी सिक्सटी डिग्री होते हैं। तो कभी कभी पूछ लेता है कि सम ऑफ ट्रायंगल कितना होता है, हमेशा वन एट्टी डिग्री होता है। तो इसका क्या पूछ रहा है, एरिया, एरिया दिया हुआ है, मतलब क्षेत्रफल दिया, समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल दे दिया हमारे पास, और हमसे क्या पूछ रहा है, इसका लेंथ पूछ रहा है, ए की वैल्यू पूछ रहा है। तो याद रखो कभी भी इक्विलेटर जिसकी सारी साइडें बराबर हो, इसका कभी भी क्षेत्रफल जो होता है अगर निकालना हो तो वो होता है अंडर रूट, अ, कितना होता है, under root three upon four A square, है ना। हाँ ठीक है, तो under root three upon four A square होता है। कितना होता है दोस्तों, एरिया कितना होता है, हमेशा under root three upon four A square होता है, ठीक है। अगर इसका पैरीमीटर, पैरीमीटर आपको पता है कि बाहर बाहर वाला पैरीमीटर, तो पैरीमीटर कितना होगा, थ्री हो जाएगा क्योंकि बराबर है। और एक ना इसकी हाइट पूछ लेता है, ये वाली जो हाइट होती है, ये वाली हाइट पूछ लेता है, तो इसकी जो हाइट निकालनी हो वो होता है दोस्तों under root three, under root three upon two A होती है इसकी हाइट। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। अब देखो हमें क्षेत्रफल का डाटा दे दिया, तो क्षेत्रफल का डाटा कितना दे दिया, तो लिखो टू फोर थ्री अपॉन कितना आ जाएगा दोस्तों, फोर आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा। बस हो गया क्वेश्चन करेक्ट। अब देखो ये देखो ये फोर से फोर कट गया, फोर से फोर कट गया, तो ए स्क्वायर कितना आ जाएगा, बोलो ए स्क्वायर आ जाएगा under root two four three upon कितना आ जाएगा, अंडर रूट थ्री आ जाएगा। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो मतलब एक्चुअली अंडर रूट थ्री आ गया तो ये थ्री ऊपर चला जाएगा तो ये ऊपर ऐसे कट ही जाएगा। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? मतलब मेरे कहने का मतलब है कि इसको आप ऐसे लिख सकते हो अंडर रूट में हो, तो ये आ गया एट्टी वन आ गया। तो मुझे बताओ एट्टी वन किसका स्क्वायर होता है? एट्टी वन होता है नाइन का स्क्वायर होता है, तो मतलब इस अंडर रूट के बाहर क्या आ जाएगा? नाइन आ जाएगा। फिर से इसका स्क्वायर हटा तो अंडर रूट नाइन हो गया, तो अंडर रूट नाइन हट गया तो ए की वैल्यू कितनी आ गई दोस्तों? थ्री आ गई। तो इसका जो सही आंसर आना था option A is the right answer. Clear हो गया कि नहीं हो गया? तो एक बार फिर से समझ लेते हैं इस क्वेश्चन को, तो अच्छे से समझ लेते हैं। देखो देखो इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है आपको पता लग गया, जिसकी सारी साइडें क्या होती है बराबर, समबाहु त्रिभुज होता है। क्लियर हो गया। तो सबसे पहले अगर इसका एरिया पूछ ले जिसकी सारी साइडें बराबर होती है, वैसे सम ऑफ ट्रायंगल कितना होता है दोस्तों आपको पता लग गया होगा वन एटी होता है। और कितने प्रकार के ट्रायंगल होते हैं, कितने प्रकार के त्रिभुज होते हैं? थ्री टाइप्स ऑफ के त्रिभुज होते हैं, ठीक है। एक होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब समबाहु त्रिभुज, एक होता है आइसोसेलेस ट्रायंगल मतलब उसको बोलते हैं समद्विबाहु त्रिभुज बोलते हैं उसको, और एक होता है स्केलन ट्रायंगल जिसे बोलते हैं विषमबाहु, मतलब जिसकी दो साइडें बराबर हो जाएं, जैसे ये दोनों बराबर होंगे डिफरेंट, ये आइसोसेलेस ट्रायंगल बन गया और समद्विबाहु त्रिभुज, और जिसकी सारी डिफरेंट हो तो ये आ जाती है हमारा स्केलन ट्रायंगल मतलब विषमबाहु त्रिभुज होता है। पर ज़्यादा क्वेश्चन ना आपको जो आ सकता है इक्विलेटरल ट्रायंगल से आ सकता है जिसकी सारी साइडें क्या होती है दोस्तों बराबर, और एक क्वेश्चन आ सकता है स्केलन ट्रायंगल से आ सकता है। इसमें क्या लगाना होता है, हीरोन्स फार्मूला लगाकर इसका एरिया निकालते हैं। तो मैं अगली बार ना वीडियो में इसका भी क्वेश्चन ले आया करूँगा, ले आया, ले आऊँ, ले आऊँगा, मतलब मेरे कहने का मतलब ठीक है। तो आज इक्विलेटरल ट्रायंगल की बात हो रही है तो एक बार देख लो। इक्विलेटरल ट्रायंगल मतलब जिसकी सारी साइडें बराबर होती हैं उसका जो सम होता है वन एटी होता है, सारे एंगल के होते हैं सेम होते हैं। अगर उसका एरिया पूछ लेता तो इसमें जो मेन रोल निभाता है ए की वैल्यू निभाती है। देखो इसका एरिया पूछ लेता तो वो होता है under root three four A square होता है। देखो ए की वैल्यू पता हो पुट करो, एरिया आ गया, ठीक है, क्लियर हो गया। एक पूछ लेता हाइट, क्या पूछ लेता ये वाली हाइट पूछ लेता इक्विलेटरल ट्रायंगल की, क्या पूछ लेता आपसे हाइट पूछ लेता, मतलब क्या बोलते हैं उसको ऊंचाई पूछ लेता। तो इसकी ऊंचाई पूछ ले वो होता है under root three two A होता है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया। और इसका पैरीमीटर पूछ ले वो तो आपको पता लग गया, बाहर वाली लेंथ है दोनों के तीनों के सेम है ना, पैरीमीटर मतलब परिमाप पूछ ले वो तो आप बता ही सकते हो, वो होता है थ्री ए हो गया। अब देखो अगर ए दिया होता तो यहाँ पर पुट करता तो एरिया आ जाता, यहाँ पर पुट करता तो हाइट आ जाती, यहाँ पर पुट करता तो मेरा पैरीमीटर आ जाता, पर मुझे एरिया की वैल्यू दे दी तो इसका डाटा दे दिया था कितना, टू फोर थ्री अपॉन कितना दे दिया, फोर दे दिया था। देखो फोर से फोर कट गया तो बस आपने क्या किया ए स्क्वायर, आपने बस निकालना था, क्या निकालना था आपको ए की वैल्यू निकालनी थी, तो बड़े आसानी से आपने निकाल ली। तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो, थ्री से काटा कितना आ गया एट्टी वन, तो ए स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई एट्टी वन किसका स्क्वायर होता है नाइन आ गया, तो फिर से स्क्वायर हो जाएगा तो ये नाइन हो जाएगा, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्तों थ्री आ जाएगी। तो हमारा जो आंसर आया option A is the right answer. Clear हुआ कि नहीं हुआ? तो देखो आज आपने बड़े अच्छे से इक्विलेटरल ट्रायंगल भी देख लिया। तो एक स्टूडेंट ने मेरे से पूछे हुए थे तो फिर मैं, मेरा फ़र्ज बनता है तो वो करवाना, ठीक है। और आपको भी अगर डाउट हो ना तो टेंशन नहीं लेनी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ, इंस्टाग्राम में लिंक दिया हुआ है, आप मज़े से डीएम कर दो मुझे, मैं मज़े से आपको ले आया करूँगा क्वेश्चन, आपको कोई भी डाउट ना रहे पेपर के टाइम। देखो क्वेश्चन किसका आ गया, प्रोबेबिलिटी का आ गया। प्रोबेबिलिटी मतलब संभावना, प्रोबेबिलिटी मतलब कहते हैं संभावना का क्वेश्चन आ गया। और आपने बचपन में किया भी होगा कि संभावना, ठीक है, ठीक है, आपने प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन आपने किया भी होगा, प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन किया भी होगा, जिसकी भी पॉसिबिलिटी निकालनी, जो भी पॉसिबिलिटी होगी वो उससे कहाँ लिखना आपने, जो भी पॉसिबिलिटी होगी, जितनी भी पॉसिबिलिटी बोली वो कहाँ लिखनी है अपने ऊपर, और नीचे आपने लिखने टोटल आउटकम्स लिखने हैं बस, ठीक है। अभी सीधे सीधे क्वेश्चन है, ये भी पूछा हुआ था, बड़ा आसान है। देखो एक बॉक्स में बोला कि दो नीली टोपियाँ हैं, मतलब टू ब्लू कैप्स है, फोर रेड कैप्स हैं एंड फाइव ग्रीन कैप्स हैं और वन येलो कैप्स है। If two cap are picked at random and what is the probability of the both are blue, मतलब दोनों के होने चाहिए, ब्लू होने चाहिए। तो बड़ा सिंपल है, अगर मैं हाथ डालूंगा तो ब्लू आने के चांस कितने, पॉसिबिलिटी कितनी है, दो है। देखो ब्लू कितनी है बोलो, दो ही है ना, ब्लू वाली हमारी कैप्स कितनी, दो है, उसकी दो ही पॉसिबिलिटी है ना आने की, तो बस दो लिख दो। और नीचे के लिखा टोटल आउटकम्स कितनी है, टोटल कितनी, कितनी टोपियों में से वो दो टोपियाँ निकल सकती हैं, भाई टोटल करना पड़ेगा। तो दो चार कितने होते हैं, छः, छः पाँच कितने होते हैं, ग्यारह, ग्यारह एक कितने होते हैं, बारह, तो कितना आ गया दोस्तों, बारह नीचे आ गया। बस जो करता हो तो इनको ब्लू आने के लिए, दोनों टोपियों के ब्लू आने की जो संभावना है दोस्तों वो कितनी है, वन बाय सिक्स, मतलब छः टोपियों में एक टोपी नीली आ सकती है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया, मतलब option A is the right answer. Clear हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। तो कभी भी, कभी भी ये क्वेश्चन आए ना तो आपको हमेशा ऐसे ही करने। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया, तो बड़ी आसानी से हमने इस क्वेश्चन को कर लिया। अभी करते हैं नेक्स्ट सवाल करते हैं, ठीक है। देखो नेक्स्ट सवाल किसका आ गया आपका फिर से, ये देखो गैरिसन, ये थोड़ा सा ना उसका क्वेश्चन आ जाता है, तो इसको आप ना आप ले सकते हो, इसमें आप किस में ले सकते हो, आप इसको टाइम एंड वर्क में इस क्वेश्चन को आप ले सकते हो। तो टाइम एंड वर्क में कर लेते हैं इस क्वेश्चन को, क्योंकि एब्सेंसी का खेल ही होगा। तो टाइम कभी भी एब्सेंसी के साथ मिलता है तो हमेशा क्या निकल के आता, वर्क निकल के आता। मतलब क्या कि समय कभी भी किसके साथ, क्षमता के साथ मिलेगा तो हमेशा क्या निकल के आता, कार्य। यहाँ गैरिसन मतलब चौकी, पुरुषों की बात हो रही, चौकी में पुरुषों की बात हो रही, कितने पुरुष हैं बोला हज़ार पुरुष हैं, छः सौ पुरुष और आ जाते हैं। तो यहाँ देखो पुरुषों की बात हो रही है, मैन की बात हो रही है, तो एक मैन की एब्सेंसी के ले लो, वन ले लो, हो गया क्वेश्चन करेक्ट। तो बोला हज़ार पुरुष हैं, हज़ार मैन है, तो एब्सेंसी कितनी आ जाएगी, हज़ार आ जाएगी। उन्हें उनके पास ना अड़तालीस दिन का खाना ऐसे समझ लेते प्रावधान है, मतलब पुरुषी में दिनों अड़तालीस दिनों के लिए प्रावधान में थे, मतलब खाने की बात हो रही है यहाँ पर बोल रहा है कि खाना कब तक चलेगा, मतलब ठीक है अड़तालीस दिन का खाना है, तो लगभग टोटल खाना कितना था, अड़तालीस हज़ार था। आगे क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि हाउएवर रेनफोर्समेंट ऑफ छः सौ मैन अराइव्ड, तो ये लग रहा है कि क्वेश्चन, ओहो अब देखो ये वाला क्वेश्चन दे दिया ना, ये इनकम्प्लीट है। अभी ये नहीं बताया कि जो 600 पुरुष आए हैं वो कब आए हैं, ठीक है, मतलब 600 पुरुष आ गए तो how long was now food the last for the, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ना मुझे इनकम्प्लीट लग रहा है, ये थोड़ा टाइप तो कर दिया पर थोड़ा सा इनकम्प्लीट है, तो ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना आपने। ये वाला क्वेश्चन ना थोड़ा सा कंप्लीट करके मैं अगली बार आपको ले आया करूँगा, ठीक है, ले आऊँगा, ठीक है। तो यहाँ पर जार पुरुष की बात हो रही है तो मतलब ऐसे हो सकता था, ये क्वेश्चन दोस्तों कैसे बन सकता था कि तीन आफ्टर, ऐसे हो सकता कि आफ्टर, मैं बना देता हूँ क्वेश्चन इसको कि आफ्टर ले लेते हैं कुछ भी, आफ्टर ले लेते हैं, आफ्टर टेन डेज ले लेते हैं, कितने ले लेते हैं, after ten days reinforcement of छः सौ मैन अराइव, मतलब द, द, मतलब दस दिन के बाद दस, मतलब दस दिन के बाद क्या होता है, छः सौ आदमी आ जाता है। तो लगभग हज़ार बंदों ने, हज़ार बंदों ने, मतलब हज़ार बंदों ने दस दिन का खाना खाया होगा कि नहीं खाया होगा, बिल्कुल खाया होगा सर। तो वैसे होना था ये दस दिन का खाना खा लिया तो कितना खाना खा लिया होगा इन्होंने, दस हज़ार बोरियाँ खा ली होंगी चावल की, ऐसे समझ लो कि टोटल बोरियाँ अड़तालीस हज़ार थी और दस दिन में हज़ार बंदों ने दस हज़ार बोरियाँ खा ली। अब बोला कि छः सौ बंदा आ जाता तो छः सौ बंदा आ जाता तो टोटल बंदा कितना हो जाएगा, छः सौ बंदा हो जाएगा, मतलब सोलह सौ बंदा हो जाएगा। तो बोला एब्सेंसी भी कितनी हो जाएगी, सोलह सौ हो जाएगी। तो ये बोल रहा है कि बचा हुआ खाना सोलह सौ बंदे कब तक चलाएंगे, तो ऐसा क्वेश्चन होना था ये पेपर में। अड़तालीस सौ काटा तो ये कितना हो जाना था आपका, अठतीस हो जाना था, कितना हो जाना, माइनस किया तो अठतीस हज़ार होना था, हो जाना था, और सोलह सौ कहाँ चला जाना था, नीचे चला जाना था। ये काटना था आपको, और ये काटते आप तो आपका आंसर आराम से आ जाता। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो ये क्वेश्चन ऐसे होना था, यहाँ पर कुछ इनकम्प्लीट हो गया था क्वेश्चन, तो ये कंप्लीट नहीं हो पाया, पर मैं अगली बार वीडियो में ले आया करूँगा। पता नहीं उसने बंदे ने मुझे ना ये टाइप करके भेजा था, मे भी लग रहा है, और मैंने सीधा ही टाइप कर लिया और मैंने पढ़ा नहीं है इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है और मेरा काम आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और सब्सक्राइब करना ना भूलना, ताकि आने वाली नोटिफिकेशन को आप मिस ना कर सकें। जय माता दी।